काव्या, तुम पलंग के ऊपर ऐसे डर कर क्यों बैठी हो? आ, पलंग के नीचे बिल्ली है। बिल्ली तो छोटी होती है और तुम तो बड़ी हो, फिर क्यों डर रही हो? ठीक है मम्मी, मैं बिल्ली से नहीं डरूँगी। अब मैं ठंडा पानी पीने जा रही हूँ, बाद में गरम दूध दे देना।
काव्या और उसकी मम्मी ने तो बातों बातों में उल्टे अर्थ वाले शब्द भी सिखा दिए। समझाता हूँ कैसे। नीचे का उल्टा होता है ऊपर, छोटी का उल्टा होता है बड़ी, ठंडा का उल्टा होता है गरम।
उल्टा अर्थ बताने वाले शब्दों को विलोम शब्द कहते हैं। आओ उल्टे अर्थ वाले नए शब्द सीखते हैं। बड़ा पेड़, छोटा पौधा, मोटा बालक, पतला बालक, अंदर चूहा, बाहर कुत्ता, आगे बंदर, पीछे मदारी। ये भी सीखो। दिन, रात, राजा, रंक, अमीर, गरीब, हंसना, रोना, आना, जाना, महँगा, सस्ता, मित्र, शत्रु, पूरब, पश्चिम, सच, झूठ, अच्छा, बुरा, असली, नकली, उठना, बैठना। आओ दोहराएँ। कुछ शब्द दूसरे शब्दों के उल्टे अर्थ बताते हैं। उल्टे अर्थ बताने वाले शब्दों को विलोम शब्द कहते हैं।